असलामुलेकल कैसे हैं आप साथ उमीद है खरीयत से होंगे आज हमारा जो टॉपिक है जिस पे हम डिसकेशन करेंगे वह वोगर WPS और WQT यानि वैल्डिंग प्रॉसीजर क्वालिफिकेशन और वैल्डर क्वालिफिकेशन लेट में जस्टोफन इस स्लाइड़ वामे से क्या पर मुझे बता सकता है कि क्या वो में वज़ा होती है जिसके वज़ा से हमें प्रॉसीजर को क्वालिफाई करना पड़ता है सर इसमें एप्लिकेशन को हमने वेरिफाई करना होता है कि आया जो हैं इन कंडिशन के अंदर इस टाइप के वेल्डिंग सूटबल है या कौन से या किसी और टाइप की वेल्डिंग सूटबल है किस मेटिरियल के लिए किनी स्ट्रेंद के लिए कौन से वेल्डिंग सूट अगर हमें इसे एक वर्ड में डिफाइन करना हूं वाइट इस इंपोर्टन तो क्वालिफाय प्रसीजर आप से पूछ सकता है क्वेस्टिन इस तरह से एक्जाम में भी के लाइट आप अगर एज एज वैल्डिंग इंस्पेक्टर जॉब कर रहे हूँ वैल्डिंग इंस्पेक्टर की ये जॉब डूटीज में एक चीज़ है कि उसको प्रसीजर्स को भी क्वालिफाय करवाना होता है और वैल्डर्स को भी क्वालिफाय करवाना होता है जब भी production welding start होती है तो उस production welding के start होने से पहले qualify किया जाता है welders को और जब जिस production पे आपने काम करवाना है उसके लिए procedure qualify करना होता है हर company के पास कुछ यह अटमुश से इस तरह के welder मुझूद होते हैं जो के उन्होंने specifically रखे ही procedure को qualify करने के लिए होते हैं एक जिनका welding करते हुए पच्छेस पच्छेस तीस साल का experience हो चुका होता है उन्होंने के पास उस तरह के welder जोंगो सिर्फ नंबर में दस वैल्डर्स हैं या बीस वैल्डर्स है अब production में उनको बहुत ज्यादा की रेंज हमारी में अप्रूव होई है उसी रेंज पर क्वालिफाइड बंदा भी आगे चाहिए जो के प्रोडक्शन करने के लिए ये विए ये उप्रोड तो बुट्याइड वै वी निड्टू क्वालिफाइड इड्रशी जा तरह कि अप्रूर्स लीड़िटर्ल प्रोडिटर्श गालिटर्स अप्रून डिठ्स्टितर्वहा एजज भी प्रोडिटर्स ग्णिट ए डिलमिस्टर्स इंट्डर्स एफसल तो जो कुछ भी कर रहे हूं बना रहे हो बार बार बनाते हों reject होता है और फिर बनाते हैं or Press account unless and until जब तक कि आपको ourth photos toys नहीं हो जाती रिक्वाइड application करतें हैं किस चीज को attain के लें mechanical properties क्योंकि और इसी चीज़ पर डिपेंडेंट होती है आगे डब्लीयो क्यूटी टेस्ट है वो भी आप सेम कंडिशन पर लगवाते हो ना क्यूंकि जो आपने प्रोसीजर अप्रोफ किया आप उसी के उपर आगे मैन पावर को हाइर करते हो उसके लिए कुछ सेप्रेट प्रोसीजर न नहीं होता डब्लीयो क्यूटी उसी डब्लीयो पीकास पए लगवाई जाती है जो कि आपने प्रोडक्शन के लिए यूज करना वा सब सकता है यह भी लाइक बताया जी जब हमने डब्लीयो क्यूदी करना है वेल्र क्वालिफिकेशन कर वाने तो उसके लिए को सेपरेट procedure यूज कर सकते हैं और आंसर शुट बी नो वी विल यूज दिस सेम डव्यूपियस दैट इस बींग यूज फॉर प्रोड़क्शन वेल्डिंग कोई हट के डव्यूपियस ऐसा नहीं कि कोई पुराना डव्यूपियस पड़ है तो उसको निकाला और उस पर डव्यूपियूटी लगवा कर जी ठीक है बंदा पास है ऐसा हो नहीं सकता क्यों क्योंकि आपके मिटिरियल की ठिकनेस की रेंज है अगर पाय पैट तो डाया की क अधिक कर रहा है तो यह सारी चीजह हमें कंसीडर करनी पड़ती है तब जाके वैल्डर अप्रोव होता है ऑन डाट डव्यूपियस कि तो वैल्डर तब तक क्वालिफाइच नहीं हो सकता जब तक के वो उस डव्यूपियस के क्वालिफिकेशन रेंजिस के साथ मैच नहीं करका, okay? Okay, so here we have what is the main reason for carrying out welding procedure qualification test so you need to show that welded joint has the properties, which properties, whenever वे यूजिंग दी टम प्रॉपर्टीज जब भी आपके सामने यह तर्म आजाए प्रॉपर्टीज डैट मेंस मेकैनिकल प्रॉपर्टीज की बात हो रही है ओके एंड हमें इस चीज को भी डिमॉंस्ट्रेट करना है मेक्शोर करना है कि वैल्ड जो है विदाउट डिफ्रेक्ट बनाया जा सकता है ओके वैल्डिंग प्रॉसीजर क्वालिफिकेशन के स्टेंडर्ड के तहत होती है है तो आपको यह याद होना चाहिए बैसी एन इसो फिफ्टीन सिक्स वन फॉर इस स्टेंडर्ड डैट इस उस्टेंडर्ड वार्डिंग प्रॉसीजर क्वालिफिकेशन यह आपको मैंने चैप्टर नंबर फॉर में भी स्लैश करके इसके साथ लिखवाया था इसका और स्टेंडर्ड होता है 288 ओके 288 भी इसी के लिए था लेकिन वो पहले 288 यूज होता था अभी 15614 बन गया वो उसका सुपर सेट किया है क्योंकि यह रभीयंज होती है ना स्टेंडर्स की तो उसमें पांच साल बाद या दा साल बाद अगर को स्टेंडर्ड रिवाइज हो रहा है उसमें कुछ थ स्टेंडर्ड का ओर्ड वन था 288 ओके कोई भी डवल्यू प्यास जब आप बनाते हैं तो उसको बनाने से पहले एक प्री डॉक्यूमेंट बनता है जिसको बोलते हैं प्रीलिम्नरी वैल्डिंग प्रसीजर स्पैसिफिकेशन जिसको हम पी डव्यू पीयस कहते हैं पी डव ल्यूपी qt welding प्रसीजर क्वालिफिकेशन टेस्ट जिसको नॉर्मली हम प्रसीजर क्वालिसकेशन टेस्ट वक्ये यह टेस्ट लगने के बाद उस पे डिस्ट्रक्टिव नॉनडिस ट्रक्टिव जो भी टेस्वार्मेंट सोगर कि करने के बाद उसके record के details आएंगी जो भ कि जो भी उसके पास compile करके आपने उसको record देना उसके according वो ranges set करेगा जो के जिनको हम qualification ranges कहते हैं राइट उन qualification ranges से बनेगा यह PQR या इसको WPQR भी बोल दें welding procedure qualification record या फिर procedure qualification record ओके इस पर होंगे आपके और थर्ड पार्टी इंस्पेक्टर के सिगनेचर स्टेंप होगी और यह बनेगा डवल्यू प्याइश पीक्यूर जो है वो जिसने भी अप्रूफ करवाया अगर क्लाइंट अप्रूफ करवाता तो उसके पास होगा अगर कंपनी के पास है अधा रिकॉर्ड मुझूद रहते हैं और एंजिनियर आपको एक डॉक्यूमेंट राइट करके देदेगा डाट इस डव्यू पियस वैल्डिंग प्रूसीजर स्पैसिफिकेशन वैल्डिंग प्रूसीजर स्पैसिफिकेशन में वही रेंजिस होंगी जो के अप अगर आप उससे आउट जा के कोई भी डैट कि नहीं बन सकता अगर आप उससे आउड जाएंगे तो आपको रिक्वालिफिकेशन चाहिए पर ऑके पता नहीं कितने pwps बनते हैं reject होते हैं बनते हैं reject होते हैं until you found the right one जब तक कि आपके पास जो accurate one है जो कि आपको proper mechanical properties भी दे रहे हैं आपके joint की required strength भी दे रहे हैं सब्सक्राइब होंगी वह सब्सक्राइब सब्सक्राइब होगा आगे जो कि फाइनल फॉर्म इफ्तियार करें अब यह कि रिस्पॉंसिबिलिटी होती है i write करना डव्ल्यपीस कोन लिखता है वैलीग इंजिनियर को इट शुड् बी वैरी क्लियर टो यू के WPS वैल्डिंग इंस्पेक्टर राइट नहीं करता है बलके वैल्डिंग इंजिनियर राइट करता है इसको और यह अवेलेबल किस स्पॉर्ट मुझूद होना चाहिए और इसी की इंप्लिमेंटेशन होनी चाहिए अगर आपको डिफेक्ट फ्री वैल्डिंग चाहिए प्राइट कि जब हम पीक्यूर बना लेते हैं फॉर एक्जेम्पल अगर आपसे क्वेस्ट्ट्ञ कर लेता है लॉइक के आपने तो प्रैगर किया है नहीं और फ्रिट्स शाप नहींद है कि आपका यह क्या होगा है आपका अंसर क्या होना चाहिए प्रिवियस एक्सपिरियस तो आपके पास जो प्रोप पड़ा हुआ है वह आपने किसी रीजन के लिए अपने पास रखा होता है वह जब भी क्रेडिबिलिटी पर क्वेस्टन आता है आप वह दिखा सकते हैं निकालके के सिर्फ मेरे सिकनेचर भी नहीं बलके थार्ट पार्ट इंस्पेक्टर ने भी इस पर सिकनेचर की हुए है और यह हम जो य क्रेट हो सकते हैं तो इनीड टो पी वैरिंग केरफूल रिगार्डिंग दिस लिए अगर आप इन डिटेल्स को पढ़ लें तो वेल्डर में एक सटेस्ट वाल इन अकॉर्डंस फिटी डवल्यू पीएस उसके बाद उसके तमाम तर वालिंग कंडिशन रिकॉर्ड होंगी जो कि आपको उसने रेफर की हुई है जो डॉक्यूमेंट में रिटन है उनको बोलते हैं एस उससे आउट आपने कोई रेंज नहीं यूज करने फिर इंडिपेंडेंट एग्जामिनर एग्जामिन बॉड़ी और थर्ड पार्ट इंस्पेक्टर में भी रिक्वेस्टेट सेतार में रीकैशन्वेस्ट उडे है इसका साथ है इसके साथ है इसके सहिट असकी लेफ से बीडिक्टेश अपर गोजने थाप्टेट वर दिह बॉड़्ी तर्ट इडिभा है घर नॉर्मल प्राक्टिस से करवाई जाते हैं घ्ली नान करवा दिक्राइटिन करवा ना नौन दिश्डेक्टिव टैस्टिंग टो करवाई जाती है न तो मेक शोर के आप का जो न्यौन करना हो पाती है क्यूंकि और कहीं पर बी डिफैक्ट आ गया अंदर तो फिर उसको हमें क्या करना पड़ेगा काट आउट करना पड़ेगा रेपेरिंग करनी पड़ेगी ना उसकी बाद अगर वह बहुत ज्यादा लेंद्ध ही निकलाता है तो फिर आपको पूरा पार्टी रिप्लेस करना पड़ जाता है हुआ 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 है इन चीजों को देखना हुआ है इस इंपॉर्टन टेस्टिंग अगर आपकी क्लियर आती है तो अमीद की जाती है कि आपका डिस्ट्रक्टिव टेस्ट जो होगा उसमें भी आपको यह वैल्यूज एकुरेट ही मिलेंगी लेकिन अगर वैल्डर में कोई इस ऐसे वेविंग गढरा प्झा में विए एकुरीच किस्ट्रेटम किरेश्टी हुआ है और उम्डर कक्रफेन पर दें तो ह्चेट कि इस किअ जाते हैं वहां से क्रैकिंग मेकनिजम डिवैलप हो जाता है ओके सो ये कुछ चीजें जो कि आपके जॉइंट की स्ट्रक्चरल इंटेग्रिटी को एफेक्ट कर रहती है ये अंडर कट सर ड्यू टू चीपिंग आता है ड्यू टू चीपिंग आता है ये जब वह रिमोवल कर रहे होते हैं अक्सेश्विल्ड मेटल नॉट ड्यू टू चीपिंग वह तो डैमिज कंसिडर किया जाएगा ना जब आप प्रिपेर कर रहे हो उस टाइम पे अगर कहीं पे भी तो कट लगता है या कहीं से आपका पेरेंट मेटल चीला जाता है तो वह क्या कहला आएगा वह मेकैनिकल डैमेज होगा तब आता है जब आपका इलेक्ट्रोड जो है वह आन परपस जो आपके प्रिप्रेशन के एजिस होते हैं उनके साथ टच करके उनको मेल्ट कर करना शुरू करदे यहुब की गृषट डालना शुरू कर दे उसको अडर कट के खHola कि को अची British Certification and British consider ASME Section 9 as Level 1. Okay? And they consider Level 2 for 15614 because it has more testing requirements than ASME Section 9. So, if a procedure test is carried out to Level 2, that is automatically qualified for Level 1. यानि अगर आपने testing करवाई है 15614 के according, तो फिर आपको Section 9 के according करवाने की जुरूरत नहीं है, आपका Section 9 already qualified है. Okay? क्योंकि अभी हमने यह चीज़ टड़ी की है कि Section 9 is on Level 1. So, obviously Level 2 में ज्यादा testing requirements होगी. Right? But not vice versa. लेकिन अगर आपने Level 1 की testing करवाई है तो फिर वो Level 2 को qualify नहीं करेगी. फिर आपको Level 2 को qualify करना पड़ेगा यानि 15614 के लिए आपको अलाइदा से testing करवानी पड़ेगी. Qualify करना पड़ेगा. और अगर कोई Level specified नहीं है in a contract या application standard तो obviously British will consider their standard and that is applied for Level 2. Okay? These are some things that are related to the previous standard जिसमें invalidate में कहता है यह previous को कुछ approvals हैं जिनमें कुछ थोड़ी बहुत चेनिंग्स की गएंगें कुछ अडिशनल टेस्ट हैं अप्रोवल वैलेड़ेट हैं इसके सर्वेस मेटीरियल यह मैनुफेक्शनिंग कंडिशन में रिक्वाइर मोर कंप्रिहेंसिव टेस्टिंग यह नि वही मैने उको बताया कि जो पिछले स्टेंडर्ड में था उसमें कुछ टेस्टिंग्स जो है उनको थोड़ा एन्हांस की है कंप्रिहेंसिव की है बस ठीक है जिस तरह से हर दफ़ा रिवियन होती है ना तो रिवियन में कुछ चीज़ें आगे मजीद कंप्रिहेंड की जाती है ठीक है उनको ज्यादा डिटेल में डिस्टस कर दिया जाता है जैसे कि वह पहले नहीं वेठी यह कुछ अप्लिकेशन स्टेंड में रिक्वायर मौ डेस्टिंग सवालिडिंग नियर्ज विल्क वालिफाइट वालिव्क्षिजर स्पैसिफीकेशन फोर प्रॉडट्चियցन व्डशियूंग केंशन मुस्ट रिमें धी दिरेंज की रेंज से आप जाते हो तो क्या चाहिए पर रिक्वालिफकेशन की जो रेंज सेट हुई है उन्हीं के अंदर रहे के डव्ली प्यस बनाया जाएगा उस रेंज से आउट डव्ली पीएश नहीं लएगा सो मैंटिपल डव्ली पीएश भी बन सकते हैं वन वाल्टिंग प्रॉसीजर अब यहां पर भी वह क्वेस्टिन आप से कर सकता है जा मैं आप से क्वेस्टिन केरें लें पार इजम्पल बताएं जी क्या हम एक वाल्टिंग प्रॉसीजर से सिर्फ एक ही डव्ली पीएश बना सकते हैं या माल्टिपल भी बना सकते हैं लेकिन कंडिशन क्या है यह इसमें यह बहुत है कि अश्टिन और नॉन इसंचल वेरीबल इसमें यह देखा जाएगा कि उसमें रेंजिस की बात कर रहे हैं रेंजिस की बात कर रहें फॉर एशंपल वह आपको थिकनस की रेंज दे देता है लेक्तसे हैं आपका माटिरियल कार्बन स्टील है वह आपको थिकनस की रेंज जो कौालिफाइड होई है पक्योर में रेंज कोलिफाइड होगी है आपकी 10 mm से लेके 30 mm तक की अब आप उसमें 10 से लेके 20 mm तक की एक रेंज बना देते हो एक आप 15 से 25 की बना लेते हो आप 15 से 30 की बना लेते हो तो यह रेंज किदर आ रहे है विदिन ओरिजिनल जितनी रेंज के लिए क्वालिफाइड है उससे उपर उससे नीचे हम कंसिडर नहीं करेंगे उस रेंज के अंदर रहते हुए आप मल्टिपल डव्ल्यू प्यास बना सकते हो लाट से आपको एंपेरिस की रेंज उसमें मिली हुई है आपने 25 से 45 एंपेर यूज कर सकते हो 25 स 25 से 30 रख देते हुए एक में 35 से 40 रख देते हुए मिनम मैक्सिमुम की रेंज तो इस तरह से लेकिन वो रेंज किदर आ रहे है विदिन डैट क्वालिफाइड रेंज है कि क्या होता है डव्ल्यू पीस का तो चीव स्पैसिफिक प्रॉपर्पिटीज मेकैनिकल स्ट्रेंद पोरो एंदजेस्टंस आपको डिफेक्ट से प्रेड़ं चाहिए कि स्वकाइड को इंफोर्स करने है तब है और फी क्वालिटी सेव्टी प्रिकॉशन आ जाती है क्वालिटी को कंट्रोल करना तो इसमें जो भी चीजें जो भी प्रसेजर इंवाल्व होंगे उनको हम क्यों सी प्रसीजर कहते हैं प्रेड्डियन यह है करने के लिए हैं तो इसको कम्हीट करने के लिए व्हेए अस इंपलेमेंट कर्ना पदब अब आगन कुछब्रू जो के ईसंशल हैं मुछ नॉन इसेसंशल लह और कुछ है additional variables and non-essentials we will not discuss because you are not expecting any question from there right so essential variables essential variables ऐसे variables होते हैं जिनको हम beyond a specified limit अगर change करते हैं तो joint की properties पे effect आएगा अब कुन से properties पे यह आपको लाजमीं कंसिडर करना है क्योंकि अप्रोच डिफ्रेंट है British will go for joint strength and ductility British will go for strength and ductility and Americans will go for toughness and hardness इसलिए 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 एडिशनल वेरियेबल जो है जिनको ब्रिटेज वेडिशनल क्लास करते हैं अगर आप इनको प्योंड आप स्पैसिफाइड लिमिट चेंज करते हो तो चेंज किसमें आएगा toughness or hardness में right so British के लिए जो additional variables है Americans के लिए वो supplementary essential variable है variables में class होंगे so range of qualification for production welding is based on the limit that VSE and ISO standards specifies for essential variables and when applicable the additional variable also so I told you अगर आप इसको beyond a specified limit change करेंगे तो particularly joint strength or ductility पे impact होगा और अगर आप additional को change करते हैं तो इसका effect किस पे होगा toughness or hardness so as may call variable that effect toughness as supplementary essential but does not refer to hardness sometimes so mostly they refer to toughness so यह कुछ variables हैं यह आपको याद होने चाहिए like यहां पर भी वह आपसे questioning कर सकता है previous भी questioning हो सकती है कि why are some variables classed as essential and why are some classed as additional what is the reason तो reason में आप बताएंगे कि additional जो हैं वो इस पर impact रखते हैं और जो आपके essential variables है वो इस चीज़ पर impact रखते हैं right so आप से उसे से lead करता हुआ आगे अगर question कर लेके बताएं जी essential variable कौन-कौन से हैं तो उसमें welding process है postural heat treatment है material type इलेक्टो टाइप फिलर वायर टाइप है material की thickness polarity preheat temperature राइट and some typical additional variables are heat input and welding position तो आप इन में से जो भी आपको easy लगता है उसको remember कर लें उससे हटके जो आएगा वो other में fall करेगा okay traditional जो है वो ज्यादा easy है remember करने के लिए heat input और welding position इससे हटके अगर आता है तो वो किसमे class होगा essential राइट तो इस तरह से आप easily इसको याद भी रख लेंगे आप confused भी नहीं होंगे okay so producing a welding position involved planning the task collecting data writing a procedure for use of for trial test file बनाएंगे evaluate करेंगे result को approve करेंगे procedure को और documents prepare करेंगे okay यह procedure चलता है इसको यह कुछ code से है यह से AWST 1.1 that is a structural steel welding code 2633 for steel pipework AP1104 welding of pipelines के लिए 4515 welding of pipeline over 7 bar pressure not much to remember just go through okay कुछ और स्टेंडर्ड है जो के procedure qualification में directly तो नहीं इंडारेक्ली यहां से भी कुछ चीज़ें हैं जैसे 1011 यह प्री हीटिंग के लिए होता है process of arc welding steels इसमें प्री हीटिंग की रेंजिस हैं राइट इसका रेफरेंस ले सकते हैं welding procedure में कि WPS में क्या का चीज़ें इंक्लूड होती है पेरेंट मैटल किस टाइप का है थिक्नेस क्या है डायमेटर कितना है सर्फिस कंडिशन welding process type of process कौन सी एक्रपेंट के पैरामिटर्स क्या है एंपेरिज वोल्टेज ट्रावल स्पीड यह कितने रखेंगे इसके रेंजिज होंगी वालिंग कंजुमिबल जिसमें टाइप ऑफ यह कंजुमिबल डायमेटर कंजुमिबल ब्रैंड की क्लासिफिकेशन होगी कौन सी ही ट्रेट्मेंट यह किन स्टोरिज कंडिशन पे आपने उसको रखना है उसके डिटेल्स होंगी जॉइन डिजाइन में एच प्रपेशन रूट फेस फूट गैप टेकिंग टाइप बेकिंग किस तरह की करेंगे वालिंग पॉजिशन लोकेशन पर करेंगे शॉप लोकेशन जो है वो आपकी शॉप या साइट होगी किस तेगा पर आपने वैल करना है फिर किस पॉजिशन में प्रप्योर के लोग टुज आप्रा सब्सक्राइ वाल बेकिंग करना कार्वी करद गैड ट्रिप्याइ हो गैडा कर विंग पॉजिशन यवालोज व्ट कर देक्शन लुट प्रुजिशन टाप्र में सब्स्टरी बॉट्य तर्मली ट्रित मान परीट ट्रिट मैं कि वैल्दिंग प्रसीजर बनाते हैं इस प्रसीजर वैल्दिंग कंडिशन टेस्टिंग अपूबल रेंजिस इस इस अब इस अब को मैक्सिमन कॉंपटेंस हो जाए कि मेकैनिकल टेस्ट रिजल्ट प्लस एनी अदिश्मिल डॉक्यमेंटेशन राइट अब्जेक्टिव क्या होता है इसका कि आपको मैक्सिमन कॉंपटेंस हो जाए कि मेकैनिकल और मेटलर्जिकल प्रॉप्रीज मीड़ी रिक्वार्मेंट ऑफ एप्लिकेबल कोडर स्पैसिफिकेशन इच वर्डिंग प्रसीजर विल शो अरेंज टू विच प्रसीजर इस अप् अपने को शो करवा सकते हैं ओके यह चीजें हम डिसकस कर चुके हैं यह कि तमाम वही चीजें हैं वेल्डिंग प्रसीशन वेल्डिंग टाइप साइज जोई डिजाइन वेल्ड सीक्वेंस वेल्डिंग परमेटर इस इस इन एक्जाम्पल ओफ डव्ली पेस जैसे यहां पर देखें कि यह मल्टी रन में कंप्लीट हो रहे हैं एदर रूट फेस रोड गैब बैवल्स की डिटेल्स है तनियावे मेटीरियल की थिकनेश उसकी ग्रूपिंग है ओके आपके पास यह फिलर्स की डिटेल्स रिकॉर्मेंट्स आ जाती है शिल्डिंग गैसे उनके मिक्सर आ जाते हैं प्लैरिटी प्लैरिटी यहां पे एदर एंपेरेज वोल के लिए कितना रखेंगे में के लिए कितना और कैपिंग के लिए कि सबस्क्राइब हो जाना है याँपनी and project details, welding के लिए details है then यह parameters है, signature and extra information हो गया है अगर इस साद पर आज है तो material type grade, pillar material type grade shielding यह flow gases then welding positions, pre-heat temperature inter-pass temperatures, welding technique, mode of metal transfer welding processes, parameters, heat input etc. okay so when impact or hardness requirements are specified impact test shall be taken in the highest state input position and hardness test shall be taken from the welding lowest state input position in order to qualify for all positions so यह हमने chapter number four में discuss किया था कि जब भी आप लाइक एक पाइप को fix position में रखते थे हो तो उसमें जो पी एफ की आपकी progression चल रही होती है यह मैक्सिमम हीट इंपूट की पोजिशन वहां से आपने impact testing के लिए specimen लेने होते हैं और hardness के लिए आप lowest heat input वाली पोजिशन से पीस लेंगे लाइक जो आपकी overhead की position जाती है right so welder qualification BSE NISO 9606 we have this standard for welder qualification is का old standard 287 so once the content of procedure is approved next stage is to approve the welders to the approved procedure welders test known as welders qualification test is from wqtb k therapy okay so wqt gulluk was at the objective kya hotha iska to give you maximum confidence that the welder meets quality requirements अगर इन शॉर्ट बोलें तो हमें वैडल का स्किल चेक करना होता है एधर ही आज दिस्किल तो वैल्ड पार प्रोडक्शन वैल्डिंग और नॉट कि अगर वह स्किल्फुल नहीं है अगर वह अप्रूव नहीं हुआ तो आप उसको कभी भी प्रोडक्शन वैल्डिंग पे नहीं लगाएंगे के लगा सकते हैं नहीं लगा सकते जब तक के वह अप्रूव ना होगा एंड तोल्ड यू टेस्ट वैल्ड शुट बी करेड़ आउट उन सेम माटीरियल एंड सेम कंडिशन एस फॉर्टी प्रोडक्शन वैल्ड यानि जो डव्ल्यूपियस आपने अप करवानी अगर उस पर वैल्डर वैल्ड लगाने में काम याप हो जाता है देन आप उसको अलोग करेंगे प्रोडक्शन वैल्डिंग के लिए अचा अगर वह फेल हो जाता है तो क्या करेंगे टला हो जाता है वाकीमेे मटिरी तीम्स हैं जाן पिल को थे कंशनе पैस है जाता है थे भी जुक्त बता, कीम्यात इखल्सन वह अजकते हैं सेंगेमे बादर लेह सिंगिए अचा व्तेक्शन वह है तो यह बच्टिसएशन एक जरेड माल के लिए रेपर यह Again kitchen कि देंगे क्या वेल्डिंग सुब्सूर में झाओ वह प्था ओधि अब दो बार्था अगर वह उसमें क्लेर कर जाता है देन आप से PEWैल्टेंगे लिगन एंगर भीयो जाते दिन you will dismiss the welder right and ask him to come when you have done the practice practice जब उसको टेखनीक प्रोपर उस पे अबूर आसे रो जए तब वो दुबार आ यानि नेस्स प्रज़क पे आज़ उसको हम next project पे एक सिर्फ़ेटर रएविड रएट so information that should be included on a welder's test assertive cater sketch of run sequence welding positions joint configuration details material type कोन सा qualify किया इसने कितने डाया पे qualified है test के result क्या है remarks क्या है test के location क्या थी किसने विटनेस किया एक सेंट ररींज और अप्रूवल अब इनस्पेक्टर के तो मजह हैं वैल्डिंग इंस्पेक्टर जो है वो एक दफार उसने दिया लिए कोई रिक्वालिफिकेशन नहीं ठीक है अगर उसकी रिक्वालिफिकेशन आती पिया तो पांच साल के बाद उसको कुछ फीपे करना होती है पांच साल की मजईद एक्स्टेंशन मिल जाती है तब उसने दुबारा एक्जाम देने ठीक है लेकिन के लिए एक्स्टेंट ऑफ अप्रॉवल होता है कि अगर वह कॉंटिनियूसली भी वैल्ड कर रहा है कॉंटिनियूस वैल्डिंग करते हुए भी अगर उसको तक्रीबन डेट से दो साल का यह लिमिट होती है अरौंड स्टेंडर्स में वेरी कर सकता है लेकिन राउंड अपॉट इतनी ही लिमिट होती है तो इतना उसको अलोग होता है उसके बाद उसने दुबारा से अपना साटिफिकेट रिन्यू करवा रहा है और अगर उसने छे माह से कोई जॉइंट अप्रूव करवाया ही नहीं को जॉइंट ही नहीं लगाया उसने वेल्डिंग ही नहीं की छे मां से पर उसका जो साटिफिकेट है वो आटोमेटिकली एक्सपायर हो जागा अब उसे दुबारा से वेल्ड लगाना पड़ेगा और अब खुद को अप्रूव करवाना पड़ेगा तो कंपनीज में मुझ अब भी नया प्रोजेक्ट लगता है तो उसमें चाहे को बंदा ऑल्रेड़ी हो सेम मटीरियल के लिए सेम लेंजिस के लिए क्वालिपाइड है भी तो फिर भी वो अपना शक्त दूर करने के लिए उससे डव्ली क्योटी लगवाते हैं और पिर उसको सार्टिफिकेट इस करते हैं ओके और उसके सार्टिफिकेट पे भी थर्ड पार्टी इंस्पेक्टर के सिगनेचर होते हैं जिसने इसको मॉनेटर किया होता है डव्ली कुट को अला हुग विज्जियोग तो यह कुछ जन्रल एंड पर्सनल इंफ्रमेशन है ऑन दी अपर पार्ट जो के इंफ्रमेशन और क्वालिफिकेशन की यहां पर आपको शो करवाई जा रही है और टेस्टिंग के रिजल्ट कौन से टेस्ट इसने पास की है कुछ या फेल हुए है एक्सेप्टेबल था या नहीं एंड वैलिडेशन पिरियोड होता है जिसमें डेट ऑफ वैलिडेशन हो जो होती है इस तरह से लग तो इनका क्या मतलब होता है कि 135 वैलिंग प्रॉसेस 154 मैग वाल्डिंग प्रॉसेस प्रॉडक्ट टाइप क्या है इसमें पी पी अगर है तो प्लेट के लिए पाइप है तो उसके लिए टी यूज होगा ओके बी डव्य या एफ डव्य बीड़ व्याद वाइल फ्लेट वैल तो फिलेट वैल तन फिलेट मेटल का ग्रूप है ग्रूप नमबर वान यहां पर टाइप ऑफ कंजुमिबल ऐसे लाइक टेस्पीस की डिमेंशन कितनी है थिकनेस टैने पीबी वैल्डिंग पॉजिश ndb means no backing okay so backing range तो यहां यह देख लें इन में आप में में चीज जो है वह फ्रीजिक्स टेन्यों है वन फूर वन वन फाइव ट्रीडबल वान वाकियों से भी अगर आप गोत्रू होना चाहते हैं तो गोत्रू हो लें लेकिन यह कुछ में जो मैंने आपको भी हाइलाइट करवाए है आपने इनको अच्छे से रिमेंबर कर लें एस्टान फॉर डिज है लनOD tw отвеч लू काई बप्रो एसी एस्टान 5 P for plate, S for deposited thickness, T for material thickness, S deposited thickness of fused metal, then T for material thickness, again S for deposited thickness of the welding process 1, S2 for welding process 2, T is for pipe, Z for leg length, M stand for metal core, P stand for electrode core, S stand for solid wire, V stand for electrode wire, that is rotile or basic, W for basic, Y for basic fluoride, and now here is the difference, W is for slow phrasing, Y is for fast phrasing, and G is for electrode core, other types, FB flux backing, BS welding from both sides, SS single side welding, CI consumable insert, LW leftward welding, MB material backing, NB without backing, right, GB gas backing, ML multi-layer, SL single layer, RW rightward welding, SS single side welding, okay. So range of qualification allowed for production welding is based on limit that EM standard specifies for the welder qualification essential variables. The welderquest certificate automatically expireow mesure comes to 6 months, Z for duż העdisant zap retained switchнов. So welder qualification as well as essential variables are necessary, that if you can change their standards तो वैल्डर को ज्यादा स्किल्ड रिक्वाइर होगा वैल्ड करने के लिए अब यह कौन कौन से हैं वैल्डिंग प्रॉसेस मटीरल टाइप एलेक्टव टाइप मटीरल थिकनेस पाइप डायमेटर वैल्डिंग पॉजिशन वैल्ड बैक इन लैट से वैल्डर जो है वो रबंब स्टील के लिए आप उसको ऐसको के लिया लगा देते हैं स्टेइनलस स्टील के लिए वैल्डिंग गर करेगा ज़रूरूर लेकिन वैकुरेड या क्वालिटी वैल्ड नहीं दे सकता बिकॉस इब नॉट वालिफाइड ऑन तो सब्सक्र तो इस्टाइव के लिए लगाले के लिए तो आया जो वाला वॉ बट के लिए कौलिफोइड और उसके लिए १ि zmian की कौलिफईड उसके लिए शॉड़े में इस लिएवच्छे डाइडों होगी वॉ तो आप रेफर करेंगे कि आपका स्टेंडर्ड आपको क्या लोग कर रहें है को कि वैल्डिंग पॉजिशिंज वैसे नॉम्मली इन के लिए ना सेपरेट होती है बड़ के लिए फिलेट के लिए सेपरेट क्वालिफिकेशन रेंजी कुछ में यह मैच कर जाते हैं कुछ में यह डिपर कर जाते हैं तो वह हम चेक करेंगे स्पैसिफिक जिस स्टेंडर्ड से आप रेफरेंस ले रहे हो वह स्टेंडर्ड में के स्टेंडर्ड क्या लोग कर रहे है बट्वल्ट के लिए क्या and witness by whom extend to range of approval right so it is normal for a qualified welding inspector usually from an independent like third party inspector to witness the welding under normal circumstances only one test weld per welder is permitted if you fail to go to the flow in a minute to go to the training right if you fail but failure is a failure which is the result of the welder goes into the quality equipment so we can replace the equipment which is wrong शेड़ाइब है उसको दूर कर करें दूर करने के बाद आपने अगें उसे तैस्ट रगवा लाएं वैद कि टेस्टिंग टेस्टिंग दॉर्ड इस अगूर्दबिस फिर एप्लेकिबल कोड और दिस लाइन इसमोस्तफम इंप्वॉर्टन इस नॉर्मल टुक करी आउट टे दिल जब तक के क्लाइट की साइट से रिक्वार्मेंट ना हूँ ओके इस तो एने क्वेस्टिन वन दिस टॉपिक एने क्वेस्टिन रिगार्डिंग डव्यू प्रिवेशन पड़े हैं हमने वो हर एक अप्रिवेशन को याद रखना है ज़रूरी है वो आपको आडिया होना चाहिए जो आपका का पेपर होगा उसमें आपको रीड करना आना चाहिए तो अगर आप एप्रिवेशन रीड नहीं कर सकोगे तो वह पर मुश्किल होगी आपके लिए वहाँ पर उसको हमेरे मेंबर करें करें के लिए यस अप्रिए जो आज के लिए हमें इस टॉपिक को यहीं पर एंड करते हैं तल के लिए हमारा होगा मेटेरियल इंस्पेक्शन एंड पोड़ और स्टेंडर्स ओके करें से में तो अब करें देखें करें करें से लिए हमारा है